Hello everyone, मैं Mithun Singh स्वागत करता हूं आप सभी का। आशा करता हूं आप सभी बहुत अच्छे होंगे। अगर आप current affairs की पूरी क्लासेस देखना चाहते हो तो प्लेलिस्ट से जाकर देख सकते हो, लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी है और चैनल के प्लेलिस्ट पे सारी वीडियो अवेलेबल है। आखिरी के टाइम में ये बहुत इंपॉर्टेंट होने वाली है। तो चलिए एक और current affairs की क्लास में हम लोग देखेंगे आज के कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। तो वेरी फर्स्ट क्वेश्चन आपके सामने ये रहा, Who has been appointed as the captain of the Indian cricket team for the T20 series starting from November 17? तो देखिए ये सिर्फ नवंबर दिसंबर की बात नहीं है, ओडीआई यानी कि 50-50 ओवर के लिए और टी ट्वेंटी यानी कि 20-20 ओवर के लिए रोहित शर्मा को फुल टाइम कैप्टन बना दिया गया है। जी हाँ, जब से विराट कोहली ने स्टेप डाउन किया था एज अ कैप्टन, तो रोहित शर्मा को फुल टाइम कैप्टन चुन लिया गया है। यानी कि हमारा आंसर क्या होगा, ऑप्शन सी के साथ आपको जाना है। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ेंगे और यहाँ से आप इनकी इमेज भी देख सकते हो रोहित शर्मा की। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर हम लोग बढ़ेंगे जो कि आपके सामने ये रहा, What is the name of circuit train recently launched by IRCTC? देखिए हमारे रिलीजियस टूरिज्म को प्रमोट करने के लिए जो रेलवे की टिकट बुकिंग कंपनी है आईआरसीटीसी, ये क्या करेगी, बूस्ट करने वाली है। तो देखिए ये कैसे बूस्ट करेगी, इन्होंने कुछ नए ट्रेन को लॉन्च किया है। श्री रामायण यात्रा ट्रेन, महाभारत यात्रा ट्रेन, वेंकनी यात्रा ट्रेन या दरगाह यात्रा ट्रेन। तो यहाँ से आप देखिए इन्होंने श्री राम यात्रा जो है ट्रेन शुरुआत करी है दिल्ली के सफदरगंज से, और ये ट्रेन जो है हमारे टूरिज्म सेक्टर में बूम लाएगा। तो चलिए अगले क्वेश्चन की ओर हम लोग बढ़ते हैं। वेरी नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने ये रहा, यहाँ से आप देख सकते हो, Which time has recently been started by the Union Minister of Government to India Doctor Jitendra Singh membership program for youth innovators। देखिए यानी कि जितेंद्र सिंह जो हैं अभी भारतीय सरकार में केंद्रीय मंत्री हैं, ये यंग इनोवेटर को, जी हाँ, नए नए खोज करने वाले के लिए मेंटरशिप प्रोग्राम लाएंगे। तो इसकी शुरुआत की गई थी, ये कौन सी है, ये जो अभी हाल में ही चल रहा है, ये फर्स्ट है, सेकेंड है, थर्ड है या फोर्थ है। तो देखिए इसका जो राइट आंसर होगा दोस्तों आप यहाँ से देख सकते हो, Union Minister Jitendra Singh launches first ever membership, तो यानी कि ये क्या है, पहला ही है। तो आपका आंसर क्या होगा, वन। आगे बढ़ेंगे अगले क्वेश्चन की ओर। उससे पहले आपको बता दूं आखिरी के चार पाँच दिन है, अगर आपके पास कुछ भी तैयारी करने के लिए नहीं है तो आप मेरे हैंड रिटन नोट्स ले सकते हो, जिसकी प्राइस फोर नाइन नाइन थी, इसे घटाकर टू हंड्रेड कर दिया गया है। जी हाँ, टू हंड्रेड में आप इस नोट्स को परचेज कर सकते हो। और one more thing, previous year paper hundred rupees में, अगर आप दोनों कॉम्बो लेते हो तो टू फिफ्टी में आपको प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर और जो नोट्स है वो आपको दे दिया जाएगा। तो चलिए यहाँ से मेरी ईमेल आईडी देख लो, your Mithun Singh at the rate Gmail dot com पे मेल कर लीजिए। If you are Instagram then do follow me at the rate I Mithun Singh. तो अगले क्वेश्चन की ओर हम लोग बढ़ेंगे। Which of the following departments has launched the week long Tele law on wheels, देखिए टेली लॉ ऑन व्हील्स जो कैंपेन है वो किसके द्वारा शुरू करी गई है? Education department, science department, tribal department या डिपार्टमेंट ऑफ जस्टिस। तो यहाँ से आप आंसर देख सकते हो, department of justice launches tele law on wheels company, यानी कि जस्टिस लॉन्च ने ये जो है डिपार्टमेंट ऑफ जस्टिस ने इसे लॉन्च किया है। तो हमारा राइट आंसर कहाँ जाएगा, आप यहाँ से देख सकते हो ऑप्शन डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने ये रहा, आपको बताना है इलेवेंथ नवंबर को क्या सेलिब्रेट किया जाता है? National postal day, national science day, national education day या नेशनल सेटलमेंट डे। तो यहाँ से आप देख पाओगे नेशनल एजुकेशन डे जो है 2021 11 नवंबर को सेलिब्रेट किया जाएगा। 11 नवंबर हमारा राइट आंसर हो जाएगा। और भारत के जो पहले शिक्षा मंत्री हैं आप उनकी इमेज भी देख सकते हो, अगर आप पहचानते हो तो नीचे कमेंट करके आप इनका आंसर बताइए। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ेंगे जो कि आपके सामने ये रहा। देखिए हसे कला, हसे आर्ट जो है, a unique painting style, traditional art practices practice in which Indian state. तो देखिए आपको ये बताना है हसे जो आर्ट है ना ये किस जो स्टेट में है वो प्रैक्टिस किया जाता है, केरला में, कर्नाटका, आंध्र प्रदेश या वेस्ट बंगाल। तो इसका जो राइट आंसर होगा दोस्तों, आप यहाँ से देखो एक इमेज में आपको दिखाई पड़ रहे होंगे बाल्टी टाइप का कुछ है, और ये जो है आपको दिखेगा कहाँ पे, ये जो स्कीम है ये वगैरह जो है कर्नाटका में आपको देखने को मिल जाएगा, और ये पेंटिंग वहाँ पे की जाती है। ये आर्ट कला जो आर्ट है, आर्ट एंड क्राफ्ट है, ये आपको कर्नाटका में मिलेगी। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ेंगे। वेरी नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने ये रहा, in which state 18,000 women will be trained as a members of a self help group. Self help group यानी कि खुद को मदद कर सके, तो ये क्या उत्तराखंड, कर्नाटका, जम्मू कश्मीर या नन ऑफ this में होगा। तो इसका जो राइट आंसर होगा दोस्तों वो है कर्नाटका, जो कि 18,000 वुमेन को क्या करेगा, सेल्फ हेल्प ग्रुप मेंबरशिप दिलाएगा और ये खुद से अपनी हेल्प कर पाएंगे। आगे बढ़ेंगे अगले क्वेश्चन के लिए जो कि आपके सामने ये रहा, the central government has recently appointed vice admiral R Hari Kumar as the next chief of which army. तो ये बहुत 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 इंपॉर्टेंट है, प्लीज़ पेन पेपर पे इसे नोट डाउन कर लीजिए, एग्जाम में आने वाला प्रश्न है। तो इसका जो राइट आंसर होगा दोस्तों vice admiral R Hari Kumar to be next chief of naval staff. तो देखिए नेवल स्टाफ इनको चुना गया है, तो हमारा राइट आंसर होगा ऑप्शन बी। जी हाँ, आप किसके साथ जाओगे, ऑप्शन बी के साथ आपको जाना था। नेक्स्ट।